हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूं आप लोगों के लिए BSc3year zoology First Paper का यूनिट फर्स्ट का Wuchereria टॉपिक। आज हम बात करने वाले हैं इसके Introduction एंड Classification की। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। Filaria worm Wuchereria, filaria कृमि या फिर बाउचेरिया। तो फ्रेंड्स, जो फाइलेरिया होता है वो अपना लाइफ साइकिल टू होस्ट में कंप्लीट करता है। फर्स्ट होस्ट होता है ह्यूमन एंड सेकेंड होस्ट होता है हमारा मच्छर। तो मच्छर में कौन-कौन से मच्छर होते हैं? क्लूलेक्स, एडिसन मच्छर, एनाफिलिस, बहुत सारे ऐसे मच्छर हैं जिनमें ये अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करता है। और ह्यूमन में, ह्यूमन की लिम्फोग्लैंड्स में ये अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करता है। फ्रेंड्स, देखते हैं पॉइंट को। फर्स्ट पॉइंट है हमारा फाइलेरिया कृमि या बाउचेरिया एक परजीवी निमिटोड है, यानी पैरासाइट निमिटोड है। सेकंड है, यह मनुष्य में फील पाव रोग उत्पन्न करता है। फील पाव रोग में जो मनुष्य होता है उसका पाँव बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है। हद, हद से ज़्यादा मोटा होने की वजह से ये हमें काफ़ी प्रॉब्लम करता है, उठने बैठने के लायक नहीं रखता और इसमें कई बार, अ, मनुष्य की मृत्यु भी हो जाती है। इसके बाद आता है मादा कॉलेक्स मच्छर फील पाव का वाहक है। तो जो फील पाव रोग होता है उसका वाहक कौन है? मादा कॉलेक्स मच्छर। जैसा कि आपको पहले ही बता चुकी हूँ मैं कि इसके टू होस्ट होते हैं। फर्स्ट होस्ट होता है ह्यूमन एंड सेकेंड होस्ट होता है हमारा मच्छर। आते हैं इसके वर्गीकरण पर यानी Classification से। तो फाइलम होता है इसका निमिथिलमाइंथस और क्लास होता है इसका फेस्मेडिया, ऑर्डर होता है फाइलेरियोडिया, फैमिली होती है फिलरिडा, जीनस होता है Wuchereria और स्पीसीज होती है बेनक्रॉफ्टाई। तो ये था इसका Classification. फ्रेंड्स, Classification आपको याद ज़रूर करना चाहिए। हर पैरासाइट्स का Classification इंपॉर्टेंट होता है, इससे काफ़ी शॉर्ट और वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन बनते हैं आपके। तो इसके बाद आता है हमारा हैबिट्स एंड Distribution. तो इसकी क्या-क्या हैबिट्स होती हैं और Distribution क्या होता है, मैंने आपको केवल थ्री पॉइंट्स दिए हैं बट मैं समझा देती हूँ। थ्री पॉइंट्स में आपका ये कंप्लीट हो जाता है, बहुत कम लिखना होता है इसमें आपको। तो Distribution की अगर हम बात करते हैं तो जनरली ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल सभी रीजन्स में पाया जाता है, जैसे इंडिया, चीन, दक्षिण अफ्रीका, जापान, प्रशांत महानगरीय द्वीपों, पश्चिम अफ्रीका यानी उष्णकटिबंधीय और कटिबंधीय दोनों जगहों पर पाया जाता है ये। अगर हैबिट की बात करूं तो ये अपनी लाइफ साइकिल टू होस्ट में कंप्लीट करता है, ह्यूमन एंड मच्छर। तो आपको दोनों ही मैं बता चुकी हूँ ये बात पहले ही। तो आइए स्टार्ट करते हैं पॉइंट्स को देखना। फर्स्ट है हमारा, यह परजीवी मनुष्य के रक्त तथा लसिका में पाया जाता है। तो ये जो पैरासाइट्स होते हैं वो ह्यूमन के ब्लड में पाए जाते हैं या फिर लिम्फोग्लैंड्स में पाए जाते हैं।
इसके बाद सेकंड पॉइंट आता है, इसका प्राथमिक पोषक मनुष्य तथा मध्य पोषक कॉलेक्स मच्छर होता है, यानी इसका फर्स्ट होस्ट होता है वो ह्यूमन होता है और सेकंड होस्ट होता है कॉलेक्स मच्छर। इसके बाद थर्ड पॉइंट है, यह विश्वव्यापी परजीवी है, यह सभी गर्म प्रदेशों में अत्यधिक संक्रमण करता है। जैसा मैंने आपको बताया ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल सभी जगहों पर पाया जाता है ये, और सबसे ज़्यादा जो इन्फेक्शन है वो गर्म प्रदेशों में करता है। ये था आपका Filaria वर्म का Classification, हैबिट्स एंड Distribution. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मार्फोलॉजी के साथ, और अगर इसके नोट्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ लिंक दिया है, वहां जाकर देख सकते हैं।